दोस्तों हमारी जिन्दगी में कुछ चीजे ऐसी होती है, जिसे हम नकारत्मक हो जाते हैं, और होने वाले काम भी नहीं हो पातें। मगर हम उस वक्ट ही उस चीज को सकारत्मक तरीके से देखें, तो हम उस चीज से उभर कर आगे बढ़ सकते हैं। आईए दूस्तों इसे एक कहानी के रूप में देखते हैं एक बार की बात है नेपूलियन बोनापाट एक मोहिम पे थे अचानक नाव से उतरते समय उनका पैर फिसल गया और वो छाती के बल गिर गए सैनिकों के दिल में दहशत घर कर गई शेना पती छाती के बल गिर गए यह कोई ने कोई अफशगुन है आज हम यह जंग नहीं जीत पाएंगे उनकी सेना में अजीब सा डर फैल गया नेपूलियन उट खड़े हुए और अपने कपले जटकते हुए कहा आते ही धर्ती मा ने मेरा स्वागत गले लगा कर किया अपने गले से लगाया वो भी हमारे आगोश में आने को बेकरार है आज हमारी जीत होगी अगर नेपूलियन वैसे ही उटकर चलने लगते तो उनकी सेना मन में एक हार की मानसिकता सोच लेकर जंग के मैदान में उतरती और इस वज़े से वो बेशक हार जाती पर बुना पाट ने उस अपशगूनी घटना को एक शगून रूप देकर सेनिको को उत्साहित और प्रोसाहित किया और एक नकारात्मक सोच की ज़से हार होने वाली थी उस सोच को सकारात्मक बना कर जंग जीत ली दोस्तो हमारी जिंदगी में भी कुछ ऐसा ही है अगर हम किसी काम के लिए तैयारी कर रहे हैं और एन समय पर हम मन में नकारात्मक सोच बना ले कि यह हम उससे नहीं हो पाएगा तो वह सच में आपसे नहीं हो पाएगा क्योंकि नकारात्मक सोच हमें दूरबल करती है हमारे आत्मेश्वास को कमजोर करती है जिंदगी में हमेशा हर चीजों को सकारात्मक तरीके से सोचे और देखे और आपको सचमुच बदलाओ नजर आएगा दोस्तो आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेड में ज़रूर बताएं अगर अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें अगर कोई सुजा हो तो कमेड में लिखना न भूले वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद शुक्रिया